Shalom, I'm so excited I've received a gift today. हो सकता है इसमें कोई ज्वेलरी का पीस हो। उप्स, टिश्यू पेपर्स, इनका मैं क्या करूंगी? ये टिश्यू पेपर मेरे लिए बेकार है अगर मुझे इसका इस्तेमाल नहीं करना आता। ठीक इसी तरह इंसान को एक नायाब तोहफा मिलता है हर दिन सुबह उन सांसों का जो कि चौबीस घंटे की सांसें हैं, एक हज़ार चार सौ चालीस मिनट्स की सांसें हैं, छियासी हज़ार चार सौ सेकंड्स की सांसें हैं। पर इंसान को पता ही नहीं होता उसका करना क्या है। तो वो चिंता करके, वो एंक्शियस होके, वो चीजों के बारे में सोच सोच के, अपने मन को दुखा दुखा के, दूसरों की चुगली कर करके, टीवी और सोशल मीडिया पे अपना समय बर्बाद कर करके उस समय को खराब कर देता है और उस तोहफे की कोई वैल्यू नहीं रह जाती। पर परमेश्वर का वचन क्या कहता है, आइए देखते हैं। पहला थिस्सलुनीकियों उसके पांच के सत्रह में लिखा है, सेवनटीन में ऐसा लिखा है कि निरंतर प्रार्थना में लगे रहो और हर बात में धन्यवाद करो, क्योंकि परमेश्वर की यही तुम्हारे लिए इच्छा है। यानी कि इतनी सांसें जो मुझे मिली हैं, छियासी हज़ार चार सौ सेकंड्स जो मुझे मिले, मुझे करना क्या चाहिए? परमेश्वर का धन्यवाद देना चाहिए। मुझे हर सांस के साथ परमेश्वर के सामने प्रार्थना में आना चाहिए। मेरा मेरा lifestyle ऐसा हो जाना चाहिए that every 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 second for me counts, every second for me becomes something that God wants me to be thankful for. लेकिन करते क्या है? बर्बाद। So be encouraged my friend. आज आप अपनी सांसों को एक एक वैल्यूएबल तरीके से, एक वैल्यूएबल गिफ्ट की तरह परमेश्वर से पाएं और पूछें कि परमेश्वर, how can be I a blessing to other people? मैं कैसे दूसरों को motivate कर सकता हूं? मैं कैसे उनके जीवन में किसी किसी आशीष को लेकर आ सकता हूं? प्रभु, आप मेरे जीवन को भरें ताकि आपका प्रेम उमड़ता हुआ मेरे जीवन से दूसरों के जीवन को छुए। Why don't you ask God today? Let the grace of Lord be with you. Let the love of Lord be with you. And let you make sense with what you have received in a beautiful box called life. जरा उन लोगों से पूछ के देखें जो एक एक सांस के लिए तड़पते हैं, जो आई सी यू में पड़े हुए हैं, जो वेंटिलेटर्स पे पड़े हुए हैं और उन्हें लगता है कि शायद अपनी जिंदगी की सारी पूंजी देकर मैं कुछ सांसें खरीद सकूं, मैं अपनी जिंदगी को जी सकूं। You are blessed. You have this time. Enjoy, relish, and be a blessing for someone else. God bless you. Bless you much.